दोस्तों, अगर आप hormones लेते हैं, आप एक्सटर्नल hormones लेते हैं, जैसे आपने टेस्टोस्टेरोन ले लिया, तो उससे क्या होता है कि आपका मेटाबॉलिक सिस्टम जो है वो ख़राब हो जाता है। उसमें प्रॉब्लम क्या होती है कि आप जो ही hormones लेते हैं, आपकी बॉडी तो बिल्कुल अच्छी फील करती है, आप में एनर्जी आता है, आपके मसल्स बन जाते हैं, लेकिन आगे जाके जब आप एक्सरसाइज करना बंद कर देते हैं और hormones लेना बंद कर देते हैं तो आपकी बॉडी बेसिकली उसको आदत हो गई होती है एक्सटर्नल हार्मोन की लेने की, और उसकी वजह से मेटाबॉलिक सिस्टम में बिल्कुल प्रॉब्लम्स आती हैं और hormones कम हो जाते हैं बॉडी में। और जो ही hormones कम होते हैं, ये एकदम से नहीं होता, इसमें टाइम लगता है, तीन चार पाँच छः महीने के बाद आपका जो लेवल है hormones का वो गिर जाएगा। क्योंकि होता क्या है, जो ही आप एक्सरसाइज करते हैं, आप एक्सरसाइज करोगे तो आपके मसल्स को वेयर एंड टीयर होगा, क्योंकि जितने भी आप डोले उठाओगे, वेट उठाओगे, उससे मसल्स टूटते हैं। तो मसल्स जो ही टूटेंगे, जितना ज़्यादा मसल्स टूटेंगे, ब्रेक होंगे, रिपेयर होंगे, तो उतने वो ज़्यादा बढ़ेंगे। और मसल्स जो ही टूटते हैं उनको रिपेयर करने के लिए एक ही हार्मोन है, वो टेस्टोस्टेरोन है। इसीलिए जब भी आप एक्सरसाइज करते हो तो आपका जो टेस्टोस्टेरोन लेवल है वो बढ़ता है, आपके बॉडी में टेस्टोस्टेरोन लेवल बढ़ता है, बहुत ऊंचा हो जाता है। लेकिन बहुत सारे लोग क्या करते हैं, वो एक्सटर्नल टेस्टोस्टेरोन लेते हैं कि उनकी बहुत ज़्यादा मसल्स बने। तो उससे क्या होता है, जो ही आपने टेस्टोस्टेरोन ले लिया, हमारे बॉडी में एक थर्मोस्टेट होता है। थर्मोस्टेट क्या है, जैसे आप एसी का टेम्परेचर रखते हैं 28 या 26, जो ही वो 26 पे पहुंचता है तो वो बंद हो जाता है। सेम हमारे बॉडी में भी एक थर्मोस्टेट होता है hormones के लिए। जो ही आपने इंजेक्शन लगाया तो वो क्या होगा, वो थर्मोस्टेट काम करना स्टार्ट कर देता है, क्योंकि उसका जो hormones का लेवल है वो लेवल तक पहुंच गया, वो थर्मोस्टेट उसको बंद कर देता है, क्योंकि आपने बहुत सारा एक्सटर्नल हार्मोन ले लिया। लेवल जो ही ऊंचे जाएगा तो वो थर्मोस्टेट बंद होगा, आपके बॉडी में हार्मोन बनना बंद हो जाता है, जो, जो नेचुरल हार्मोन है वो बनना बंद हो जाता है। जो ही आप हार्मोन लगाना बंद कर देते हैं, वो हार्मोन आहिस्ता आहिस्ता करके नीचे आ जाता है और वो एक लेवल ऐसा आ जाता है कि वो नॉर्म से भी नीचे चला जाता है। तो उसके बाद आपके बॉडी में कमजोरी आती है। तो दोस्तों, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। इस चीज से अगर आपने बचना है, अगर आपने एक्सरसाइज करनी है, आप proteins जो लेते हैं बाहर से उनको लेना बंद कर दें, फैट बर्नर्स को लेना बंद कर दें, steroids को लेना बंद कर दें, और साथ में जो आप टेस्टोस्टेरोन लेते हैं उसको लेना बंद कर दें। नेचुरल एक्सरसाइज करो आप, नेचुरल आप डाइट खाओ, natural fruits खाओ, उससे आपकी बॉडी बढ़ेगी। अंडा एक बहुत अच्छा protein है, उसको आप ले सकते हैं, एग वाइट ले सकते हैं। सोयाबीन है, बहुत बढ़िया protein है, आप pannier खा सकते हैं, बहुत अच्छा protein है। आप सोयाबीन ले सकते हैं, broccoli ले सकते हैं, बहुत बहुत ही बढ़िया पावरफुल एंटी विटामिन है वो। आप दूध पी सकते हैं, हाई फैट दूध भी आप ले सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा रहता है एक्सरसाइज में। साथ में अगर आप non-vegetarian हैं तो आप मछली खा सकते हैं, natural protein. दोस्तों उन चीज़ों को बंद करें जिनसे आपको लगता है कि steroids आपके body में जाते हैं, जैसे chicken हो गया, mutton हो गया, उनमें steroids होते हैं। आजकल आप देखो chicken जो है वो 10-15 दिन में ही छोटे चूजे से एकदम बड़ा हो जाता है। तो वो कैसे होता है? उसको इंजेक्शन दिया जाता है, खाने में स्टेरॉइड डाला जाता है एकदम कि उसका ग्रोथ जल्दी हो जाए। तो ये चीज़ें आप लेना बंद कर दें। आप देखोगे सब्जियों में भी आप आजकल देखोगे हर एक सब्जी में इंजेक्शन लगाया जाता है कि उसका ग्रोथ बढ़ जाए, तो वो हार्मोन भी अगर आपके body में जाता तो वो भी आपको दिक्कत कर सकता है। बॉडी बिल्डर्स के लिए बहुत ज़रूरी है कि वो प्रॉपर डाइट ले। डाइट से आप body बढ़ा सकते हैं। आप देखिए कि हमारे पहले ज़माने में अखाड़े में बहुत एक्सरसाइज होती थी, बहुत परिश्रम होता था और वो कोई steroids नहीं लेते थे, वो कोई भी एक्सटर्नल हार्मोन नहीं लेते थे और उनकी body बहुत स्ट्रांग होती थी। दोस्तों ऐसे कोशिश करो अपने body को स्ट्रेंथ करने के लिए, और अगर आप मेरी बात माने, आपको फिट रखने के लिए बस खाली एक घंटे का ब्रिस्क वॉक करना है। अगर आप एक घंटे में 6 से 7 किलोमीटर चलते, उसके बाद आपको कोई एक्सरसाइज करने की ज़रूरत नहीं है। आपकी body बिल्कुल फिट रहेगी, स्लिम और ट्रिम रहेगी, आपका मेटाबॉलिज्म ठीक रहेगा, पाचन शक्ति बढ़िया रहेगी, डाइजेस्टिव सिस्टम ठीक रहेगा, रिप्रोडक्टिव सिस्टम ठीक रहेगा, आपका सेक्सुअल सिस्टम ठीक रहेगा। दोस्तों बढ़िया डाइट खाओ, अगर आप स्मोकिंग करते हैं उसको बंद करो, ड्रिंक करते हैं उसको बंद करो। ये सारी चीज़ें अगर आप करेंगे तो आपके body में erectile dysfunction या sexual dysfunction कभी भी नहीं होगा। अगर उसके बाद भी अगर ये प्रॉब्लम आती है तो दोस्तों आप हमसे संपर्क करें, आप हमको लिखें, हमसे बात करें। हम कोशिश करेंगे उस वीडियो, उस टॉपिक पे वीडियो बनाने के लिए, और हम कोशिश करेंगे कमेंट्स में आपको जवाब देने के लिए, ये हमारी कोशिश रहेगी। लेकिन उससे पहले जो नीचे बेल आइकॉन है उसको ज़रूर दबाएगा, सब्सक्राइब करिएगा, आपको हमारे सारे वीडियोस मिलेंगे। आप हमसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं, संपर्क कर सकते हैं। और ये एक पेशेंट एजुकेशनल वीडियो है और खाली एजुकेशन, पेशेंट एजुकेशन के लिए हमने ये वीडियो बनाया है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।